इत्र से कपड़ों का महकना कोई बड़ी बात नहीं, मज़ा तो तब आता है जब आपके किरदार से खुशबू आए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ashutosh और आपके अपने चैनल Stellar Farming पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो जो है वो मधुमक्खी पालन से संबंधित रहने वाली है और आज हम आए हैं रणधीर जी के फार्म पे। दोस्तों एक वीडियो इनका इनके फार्म का पहले ही मिला था जिस पे हम टेक्निकल वीडियो बनाए थे, जो बामेती से शशिभूषण विद्यार्थी सर थे और मधुमक्खी पालन के एक्सपर्ट माने जाने वाले सुनील सर और डॉक्टर राजकुमार सर साथ में थे। वो वीडियो आप देखे होंगे, उसमें सिर्फ तकनीकी जानकारी दी गई थी। अभी हम आए हैं आज रणधीर जी के फार्म पे और उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि मधुमक्खी पालन किसानों के लिए कैसा है और कैसे सामान्य तरीके से हमारे किसान समझ सकते हैं, वैसे सवाल हम रणधीर जी से करेंगे। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सर हमारे चैनल पे आपका स्वागत है।
मेरे फार्म पर भी आपका स्वागत है।
ए, सर थोड़ा सा अपना परिचय हमारे व्यूअर्स को दे दीजिए।
हम रणधीर कुमार वर्मा, ग्राम पोस्ट रासत नंबरपुर थाना का स्थानीय निवासी हूँ और मधुमक्खी पालन परंपरागत ढंग से कर रहा हूँ, बहुत पहले से कर रहा हूँ, अभी भी कर ही रहा हूँ।
सर लगभग कितने वर्षों से आप मधुमक्खी पालन कर रहे हैं?
हम करीब करीब अपना मतलब अपना हाथ में हैंडल लिए मतलब सत्ताईस अट्ठाईस साल से हम कर रहे हैं अपना, ऐसे हम कर रहे हैं।
अपना सत्ताईस साल से कर रहे हैं
पहले बाबूजी करते थे, मेरे यहाँ समझिए कि पचास साठ साल से हो रहा है मधुमक्खी पालन।
मधुमक्खी पालन। अच्छा ए, सर मधुमक्खी पालन के लिए अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले ये जो बक्सा होता है इसको इसको इस, कैसे क्या बनाना होता है इसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
इसको लकड़ी का बनवाना होता है, सोलह बाई बीस का बनाना होता है। बड़े ही लोग बना देता है, नहीं तो ऑर्डर दीजिएगा तो बना देता है। वही लमसम एक बक्सा का सात आठ सौ रुपया पड़ता है।
सात आठ सौ।
हाँ, खाली बॉक्स का
और और आप जो अलग आधुनिक तरीके से कर रहे हैं वो बक्से का क्या आएगा कीमत?
उसका दुगना पड़ जाएगा इसका,
अगर मान लीजिए सात आठ सौ इसका आता है तो सोलह पंद्रह सोलह सौ रुपये उसका आएगा।
उसका आ जाएगा।
अभी जैसे रणधीर जी हम जानने की कोशिश करेंगे कि जैसे ये बक्सा है तो लगभग इससे कितना एक बक्से से मुनाफा आता है, और अगर जो आपका दूसरा जो साइट है जहां मधुमक्खी पालन आप आधुनिक तरीके से कर रहे हैं उस पर कितना उसका मतलब उससे इनकम आता है उसके बारे में बताइए।
अगर ये परंपरागत ढंग का जो बक्सा है, इससे अगर पचास बॉक्स से सालाना इनकम मतलब मान के चलिए दो लाख के करीब में आता है, तो इसमें खर्च भी गिर जाता है पचास साठ हज़ार रुपया। अगर आधुनिक बॉक्स से कीजिएगा, जिसका उसका मतलब क्वालिटी है सब निकालने का, मधुडंक, परपोलियो, शहद, मोम, पराग, ये सब मिलाकर मतलब वही आठ दस लाख तक उसका इनकम आ जाएगा पचास बॉक्स में, तो दो लाख खर्च भी आ जाएगा उसमें, फिर भी इससे अच्छा है, चार गुना में इससे मतलब इनकम ज़्यादा है।
जी जी सर इसका ट्रेनिंग वगैरह कहीं से लिए थे आपकी नहीं?
ऐसे तो घर पर भी देखे बचपन से भी, वो भी ट्रेनिंग मेरे पास है, और से हम खादी ग्राम शेखपुरा से भी ट्रेनिंग लिए हुए हैं।
खादी ग्राम उद्योग जो है वहाँ से भी।
हाँ, वहाँ से भी लिए हुए हैं।
जी ये मान लीजिए कि हम बात करें कि जैसे ए, आप इससे जो अभी आप मधुमक्खी पालन कर रहे हैं तो इससे क्या-क्या प्रोसेसिंग का काम करते हैं? जैसे बहुत तरह का होता है, RoyalJelly होता है, BeeVenom होता है, शहद का काम होता है, तो आप सिर्फ शहद का काम करते हैं या क्या करते हैं? थोड़ा सा विस्तार से बताइए सर।
अभी तक तो मतलब शहद उत्पादन करते थे और मधुमक्खी का बॉक्स बेचते थे।
हम्म,
अब तो आधुनिक दक से मतलब शुरू किए हैं, इस बार से शुरू सर लोग के एथी में हुआ है, देखे हम वहाँ भी कुछ बॉक्स भी हम कर भी रहे हैं, उस पर ट्राई कर रहे हैं, अच्छा होगा तो इस करेंगे।
हम्म, जी जी। हम्म। कहने का मतलब कि अभी तक आप शहद उत्पादन का ही काम कर रहे थे, हनी का प्रोडक्शन कर रहे थे, लेकिन अभी जो आप आधुनिक तरीके से कर रहे हैं उसमें आप BeeVenom और RoyalJelly का काम करेंगे।
हाँ, उसमें BeeVenom और RoyalJelly का और पराग का काम करेंगे।
करेंगे। ठीक है सर, अगर मान लीजिए कि अगर हम शहद का ही सिंपली बात करते हैं तो लगभग ये आप जो है ये शहद का प्रोडक्शन जो करते हैं ये साल में कितनी बार होता है और कैसे क्या मार्केट में कैसे बेचते हैं उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
ये तो सीजन के ऊपर निकलता है, जैसे सरसों का हो गया आपको मतलब कहीं कहीं दिसंबर से चालू हो जाता है, हम लोग के यहाँ तो जनवरी फरवरी से चालू होता है, फिर इस उसके बाद लीची का हो जाता है मार्च में, फिर उसके बाद चले जाइए करंज में वो आपका अप्रैल से शुरू हो जाता है, बीस अप्रैल से बीस मई तक, फिर उसके बाद आ जाइए जामुन में, तो जामुन में बीस मई से शुरू हो जाता है, लास्ट हो जाता है इसके बाद।
हम्म। अच्छा, कहने का मतलब कि अलग-अलग सीजन में अलग-अलग तरीके से हम कर सकते हैं।
हाँ, अलग अलग सीजन में अलग अलग जगहों पर जाना पड़ता है, जिससे पैदावार के हिसाब से जाना पड़ता है, इसको मतलब ट्रैवलिंग करना होगा।
अच्छा, मतलब तो बक्सा भी, बक्सा का भी मूवमेंट होगा।
हाँ, बक्सा के भी मूवमेंट रहता है, इसको माइग्रेशन करना होगा, एक जगह से मधुमक्खी पालन नहीं हो सकता है।
अच्छा, थोड़ा सा इसके बारे में बताइए विस्तार से।
हाँ, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर अभी हम जहाँ लगाए हुए हैं अभी बॉक्स, यहाँ पर जामुन के लिए है और गहुआ के लिए है, तो अभी तो निकलेगा यहाँ पर एक मतलब दस दिन के बाद यहाँ से शहद निकलना शुरू हो जाएगा, इसके बाद यहाँ सीज़न ख़त्म हो जाएगा, तो फिर इसको मतलब बाढ़ लिख के ले जाइए या रामगढ़ तरफ साइड जाइए या यूपी साइड में जाना होगा, पराग के लिए जाना होगा, रस तो नहीं मिलता नहीं उस समय।
ठीक है। हम्म। अच्छा।
फिर आपको रस कभी भी मिलेगा बिहार में तो मान के चलिए कि नवंबर से मिलेगा, इससे पहले यहाँ कुछ नहीं मिलता है। तो
अच्छा, मतलब कि माइग्रेशन जरूरी है अगर ज़्यादा प्रॉफिट कमाना है।
हाँ, माइग्रेशन जरूरी है। दो कारण होता है माइग्रेशन से, एक तो प्रॉफिट भी आएगा और मधुमक्खी का भी मूड चेंज होते रहता है। एक जगह रखने से मधुमक्खी का भी मूड अच्छा नहीं रहता, प्रकृति के हिसाब से भी अच्छा नहीं रहता उसके लिए।
जी जी। रणधीर जी, हम जानना चाहेंगे कि जैसे मधुमक्खी में जैसे बहुत सारा फ्लेवर, फ्लेवर होता है, आम का भी होता है, लीची का भी होता है, करंज का होता है, सबसे महंगा कौन सा बिकता है उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
सबसे तो महंगा ऐसे करंज का बिकता है, बाकी सबसे अच्छा आदमी को फ़ायदेमंद है खाने के लिए जामुन का शहद सबसे अच्छा, उससे अच्छा कोई शहद नहीं होता है।
अच्छा।
बाकी लोग उसको चॉइस नहीं करते हैं, ज़्यादा लोग लीची का डिमांड करते हैं, सिर्फ नाम पर करते हैं।
जी जी।
हाँ,
मार्केट में सर सबका क्या रेट है लगभग औसत में, थोड़ा सा बताइए विस्तार से।
मार्केट में तो मतलब खुदरा में जाइए तो हम लोग से वही अढ़ाई सौ तीन सौ रुपये किलो तक मिलता है, और थोक में तो जानबे करते हैं कि हर चीज़ का भाव कम जाता है, तो इसका भी कम जाता है।
हम्म। हाँ नहीं, थोक में ही मतलब जैसे कोई भी किसान अगर करता है तो थो, वो थोक में ही बेचेगा, रिटेल में तो बहुत कम बेचते हैं, थोक में बेचेंगे।
हाँ,
तो मान लीजिए थोक में अगर बेचता है तो अगर करंज का बा, बात हो या लीची का हो, चाहे जामुन का हो, ये सब, चाहे सरसों का होता है, मधु ये सूरजमुखी का होता है, तो सब का रेट कैसे कैसे मार्केट में कैसे मिलता है उसके बारे में थोक भाव में बताइए।
तो थोक बार में हर साल हर सीजन के ऊपर खुलता है।
लगभग फिर भी अप्रोक्स में कुछ
अप्रोक्स में वही एक चालीस पचास साठ, अच्छा आपका क्वालिटी रहता है अस्सी तक भी जाएगा, अगर घटिया क्वालिटी है आपका तो बहुत नीचे भी जाएगा।
सल्फर। अच्छा, और नीचे आएगा।
हाँ,
अब जैसे सर बात आती है कि जैसे हर मौसम की बात हुई, बारिश में भी इसको क्या बचाना पड़ता है, कैसे क्या इसके इसको कैसे कंट्रोल करते हैं, कैसे ढकते वकते हैं या कुछ क्या करते हैं, उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
अगर बॉक्स के पास अपना ढक्कन है तो ढक्कन से ढक दीजिए, नहीं है तो वो भी काम चलेगा, प्लास्टिक का देना होगा ऊपर से।
अच्छा।
प्लस वो बरसात में पानी ना लगे इसके लिए स्टैंड पर रखना होगा बॉक्स को, चूटी से बचाना होगा।
हम्म, बिल्कुल। अभी अभी जैसे नीचे आपका ज़मीन फर्श पे यहाँ जो बॉक्स रखा हुआ है तो इसको स्टैंड पे रखना होगा।
हाँ, स्टैंड पर रखना होगा। जो ही बरसात शुरू हो जाएगा उससे पहले रखना होगा, ये नहीं कि बरसात शुरू होना तो उससे पहले दिक्कत हो जाएगा, चूटी भगा देगा, माटा भगा देगा।
अब सर जैसे आते हैं बात इसके फीडिंग हैबिट्स के बारे में कि जैसे अगर कोई भी चीज़ को पालते हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि उसको खिलाना भी पड़ता होगा, उसका लालन पालन के लिए काम करना होता है, तो उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
जब इसका सीज़न ख़त्म हो जाता है तो इसको तो ज़िंदा रखने के लिए चीनी का घोल बना कर देना पड़ता है, वो भी गाढ़ा घोल देना पड़ता है।
हम्म,
हफ्ता में मतलब मान के चलिए एक से दो दिन देना पड़ता है, मतलब चार पाँच दिन के अंतराल पर देना पड़ता है।
हम्म,
जिस बॉक्स में जितना मक्खी है उस हिसाब से देना होता है खाना। प्लस उसको एक दिन बाद देखना होता है कि खाना उठाया या नहीं उठाया, तो अगर नहीं उठाया तो उसको भी फिर डालना होता है, छत पर डाल दीजिए उसको, छत में डाल दीजिए, नहीं तो चींटी से डैमेज हो जाएगा मक्खी।
जी जी। लगभग सर कितना खर्च आ जाता होगा खिलाने में?
अगर पचास बक्सा है तो साल में मान के चलिए कि पच्चीस से तीस हज़ार का चीनी खा जाएगा आपका।
जी जी।
हाँ, आउट सीजन में, बरसात के समय में।
जी।
हम्म।
सर थोड़ा सा आप बताइए कि जैसे BeeVenom के बारे में बात होता है, काफ़ी मार्केट में, काफ़ी अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में काफ़ी इसका उच्च कीमत पे मिलता है, सोने से भी महंगा कहते हैं, तो उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
तो इसके बारे में तो अभी इतना हमको जानकारी नहीं है इस बार।
अंत में सर मेरा एक सवाल है कि जैसे जो सामने से हमारे युवा भाई या किसान देख रहे हैं तो उनको आप क्या संदेश देना चाहेंगे मधुमक्खी पालन से संबंधित?
हम तो वही उनको कहना चाहेंगे कि अगर कोई रोज़गार उनके पास नहीं है तो कम पूंजी में भी शुरू किया जा सकता है इस रोज़गार को, कम से कम एक बार कोशिश करके देखें।
जी जी। जी जी।
हाँ, इसमें अच्छा मतलब इनकम है।
अगर मॉडर्न तरीके से करें।
हाँ, मॉडर्न तरीके से करे तो, अब आप परंपरागत ढंग से भी करे तो है, मगर उसके लिए तो मेहनत करना होगा कि कहीं भी पैसा कमाने के लिए मेहनत करना होगा, तो इसमें भी करना होगा।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी जी।
और जो मतलब गांव देहात का है वो अच्छा से कर लेगा।
जी जी।
हाँ, कहाँ से गांव के देहात के लोग पारिश्रमिक होते हैं।
जी जी बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद सर समय देने के लिए।
धन्यवाद सर।
दोस्तों ये थे रणधीर जी, जो कि जो कि लगभग 25-30 साल से मधुमक्खी पालन का काम कर रहे हैं। इनके पिताजी भी इस काम में जुड़े हुए थे और कहीं से सर को ज़्यादा सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ी, हालांकि प्रशिक्षण लिए हैं, लेकिन कहते हैं कि कोई भी चीज़ अगर हमारे बाप दादा करते हैं तो वो चीज़ें इनहेरिट होती हैं और हम लोग को वंशानुगत मिलती हैं, तो सर को ये चीज़ इनके विरासत में मिली है। दोस्तों अगर किसी भी तरह का सवाल आपके पास हो या हमसे पूछने से रह गया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सर का नंबर दिया रहेगा, आप इनसे जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोग मधुमक्खी पालन करना चाहते होंगे अगर या करना चाहते हैं तो बिहार सरकार की तरफ से ये ट्रेनिंग जो है वो निःशुल्क दिया जाता है। बामेती से आप ले सकते हैं, जो हर ज़िले में आत्मा का कार्यालय होता है वहाँ भी ये ट्रेनिंग मिलता है। बिहार स्किल डेवलपमेंट मिशन के थ्रू भी ये सर आपको ट्रेनिंग भी Bee Keeping का मिलेगा, मधुमक्खी पालन का मिलेगा। सरकार बहुत तत्पर है और सहयोग भी कर रही है। अगर किसी तरह का आपको ट्रेनिंग से संबंधित जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सर का नंबर रहेगा, आप जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.